हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये फिफ्थ दिसंबर से लेकर इलेवेंथ दिसंबर तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और इस वीडियो में Leo, Virgo, Libra, Scorpio यानी कि सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक राशियों के साप्ताहिक राशिफल हैं। और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम हम इस रीडिंग को किस साइन के हिसाब से देखें। तो देखिए, Tarot reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। लियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं जजमेंट रिवर्स एंड पावर। और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में किसी स्पेसिफिक चीज़ को लेकर या फिर अदरवाइज एक स्टक सी एनर्जीज आप महसूस कर रहे हैं। और इस चीज़ को सुन के लियोज आपने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, क्योंकि देखिए ये वीकली रीडिंग है। वीकली रीडिंग में बहुत बड़े मसले नहीं होते हैं। जैसे होता है ना, छोटी मोटी चीज़ें जो पुरानी हमें परेशान कर रही हैं, हम उनको एंड नहीं कर पा रहे हैं। यहाँ पे कुछ लोगों के लिए पुरानी सोच हो सकती है, कुछ लोगों के लिए पुराना बिलीफ सिस्टम हो सकता है, कुछ लोगों के लिए कोई पुराना कनेक्शन हो सकता है, कुछ लोगों के लिए कोई पुरानी जगह हो सकती है। और अगेन मैं कहूँगी कोई भी पुरानी चीज़ हो सकती है जिसको आप एंड नहीं कर पा रहे हैं। और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि आप एक फ्रेश स्टार्ट अपने प्रोफेशनल फ्रंट में करें। अगेन देखिए यहाँ पे कुछ के लिए फ्रेश सोच हो सकती है, नया कोई बिलीफ सिस्टम हो सकता है जिसको इनकलकेट करने की ज़रूरत है, कुछ के लिए नए कनेक्शंस हो सकते हैं, नई जगह हो सकती है, अगेन कोई भी नई चीज़ हो सकती है जिसको you know अपनी लाइफ में लाने की ज़रूरत है, जिसको अपनी लाइफ में welcome करने की ज़रूरत है, जिसके हिसाब से आगे बढ़ने की ज़रूरत है और कहीं आप ऐसा ही नहीं कर पा रहे हैं। तो इसकी बजाय कि आप इस चीज़ को सुन के परेशान हों, कैसे आप पुरानी चीज़ों को एंड कर सकते हैं, एक नई बिगनिंग अपने प्रोफेशनल फ्रंट में लाने पे फोकस कर सकते हैं, इस पे आप अटेंशन देंगे तो इस वीक की एनर्जीज को बहुत बहुत आप बेटर कर पाएंगे। और देखिए जो भी सरफेस लेवल के लिए हो रहा हो, डीपर लेवल के लिए पावर का कार्ड कहता है कि बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली आप हर चीज़ को डील कर रहे हैं। लेकिन देखिए कभी-कभी करेज के साथ एक नई सोच भी रखनी ज़रूरी होती है। कहते हैं ना कि पावर से ही सब कुछ नहीं होता है, इंटेलेक्ट या फिर वाइजली चीज़ों को डील करना भी बहुत कई बारी एक पॉजिटिव चेंजेस लेकर आता है। तो देखिए, फिर से कहूँगी कि आप अपनी एक स्ट्रेंथ को बरकरार रखें, आप करेजियसली चीज़ों को डील करें, बहुत अच्छी बात है। लेकिन साथ के साथ जब तक आप इन पुरानी चीज़ों को एंड नहीं करेंगे, एक नई बिगनिंग अपनी लाइफ में नहीं लेकर आएंगे, तब तक देखिए ना तो हम प्रोग्रेस कर पाते हैं, ना ही हम वो ग्रोथ अपनी लाइफ में ला पाते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ten of pentacles reverse and universe. और देखिए ये कार्ड फैमिली की बात करता है, मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों की बात करता है और इन्हीं दोनों चीज़ों की वजह से किसी न किसी लेवल पे इशू, मसला रह रहा है। अगेन ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि फैमिली की इंटरफेरेंस है किसी भी चीज़ में जो आप कर रहे हैं, फैमिली की इन्वॉल्वमेंट है, उसकी वजह से आप परेशान हो रहे हैं, या फिर उसकी वजह से कहीं उतनी स्टेबिलिटी, उतनी सिक्योरिटी आप इस वीक नहीं महसूस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई फैमिली गेट टुगेदर है, कोई फैमिली सेलिब्रेशन है, कोई you know family से रिलेटेड एक अगेन मैं कहूँगी कि गैदरिंग हो रही है जिसको लेकर आप थोड़े से परेशान हो रहे हैं, या फिर थोड़ा सा you know आपको चीज़ों को प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर डील करना पड़ रहा है। घर के बड़ों से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड भी कुछ इश्यूज रह रहे हैं। ये भी सबके लिए डिफ़र करेंगे। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है आपका ज़्यादा खर्चा हो रहा है, कुछ के लिए हो सकता है कि जितना एक स्टेबिलिटी, कमिटमेंट या फिर सिक्योरिटी आप अपने फैमिली मेम्बर से या किसी लव्ड वन से चाह रहे थे, एक्सपेक्ट कर रहे थे, वो आपको इस वीक नहीं मिल रहा है। एंड नीचे यूनिवर्स का कार्ड कहता है कि कहीं किसी चीज़ को भी कंप्लीट कर कर एक नए सिरे से चीज़ों को शुरू करने की ज़रूरत है, या फिर आप कर रहे हैं उसमें फैमिली का सपोर्ट चाह रहे हैं तो उस तरीके से फैमिली या किसी लव्ड वन का सपोर्ट आपको नहीं मिल रहा है। तो ओवरऑल ही देखिए इस वीक कुछ भी बड़ा मसला, कुछ भी बड़ा इशू नहीं रह रहा है। प्रोफेशनल फ्रंट में एंडिंग, बिगनिंग को लेकर छोटे-मोटे इश्यूज, मसले रह रहे हैं और पर्सनल फ्रंट में फिर से मैं कहूँगी फैमिली मैटर्स, फैमिली मेंबर या फिर मनी, पैसा, टैंजिबल, मटेरियलिस्टिक चीज़ों से रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज, छोटे-मोटे मसले रह रहे हैं। और इन्हीं चीज़ों को अगर आप ख्याल रख लें और आप सोल्यूशन पे ज़्यादा फोकस करें, कैसे आप इनको सॉल्व कर सकते हैं उन पे ज़्यादा फोकस करें, तो इस वीक की एनर्जीज़ को भी आप बेहतर कर पाएंगे।
एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कमिंग टुगेदर का कार्ड है और बहुत क्लियर मैसेज है। बहुत एक लविंग केयरिंग वाली एनर्जीज में आप इस वीक रहें। जो भी आपके लव्ड वंस हैं उनसे आप कनेक्ट करें। अगर आपको उनकी किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से सपोर्ट हेल्प की ज़रूरत है तो आप ज़रूर उनसे बोलें, उनको एक्सप्रेस करें, उनको कहें। और अगर आपके किसी लव्ड वन को किसी भी हेल्प सपोर्ट की ज़रूरत है तो आप ज़रूर उनको भी वो हेल्प वो सपोर्ट दें। तो अगेन मैं कहूँगी जितना मिल के चीज़ों को डील करेंगे, जितना अपने लव्ड वंस को अपने साथ आप रखेंगे, उतना ही इस वीक की एनर्जीज को आप अपने लिए बेहतर करेंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए सैटर्न प्लैनेट का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of beige, all shades of brown इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए वर्गोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं four of pentacles and foundations and achievements. तो देखिए सबसे पहली चीज़ दोनों ही फोर नंबर के कार्ड्स हैं और फोर नंबर कहीं टारो में स्टेबिलिटी सिक्योरिटी की बात करता है, एक बहुत ही सॉलिड फाउंडेशन ले करने की बात करता है। तो इस वीक या तो इन्हीं चीज़ों पे फोकस रह रहा है या फिर ये चीज़ें आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रही हैं। यानी कि कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि अगेन कैसे आप एक सॉलिड फाउंडेशन अपने प्रोफेशनल फ्रंट में ले करें, कैसे एक स्टेबिलिटी लाएं, कैसे एक सिक्योरिटी लाएं, और कुछ के लिए एक बहुत ही you know stability security आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में महसूस कर रहे हैं। और जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनके साथ आपका बॉन्ड बहुत अच्छा हो रहा है, स्ट्रांग हो रहा है, या फिर उनसे मिलकर आप कुछ करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। एंड देखिए कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आप किसी चीज़ में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं, यहाँ पे भी कुछ के लिए हो सकता है कि किसी के साथ मिल के कर रहे हैं या अकेले कर रहे हैं। फिलहाल देखिए जो भी हो रहा हो, मनी पैसे से रिलेटेड एक स्टेबिलिटी आप डेफिनेटली महसूस करते हुए दिख रहे हैं। अगेन देखिए कुछ के लिए हो सकता है किसी चीज़ में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं, ये भी सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए म्यूचुअल फंड्स हो सकते हैं, कुछ के लिए प्रॉपर्टी हो सकती है, कुछ के लिए शेयर हो सकते हैं। अगेन जो तीन चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कही कोई भी चीज़ रह सकती है। तो देखिए इस वीक की एनर्जीज प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड काफ़ी अच्छी रहती हुई दिख रही हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप सेविंग्स कर रहे हैं, लेकिन देखिए अगर आप किसी भी चीज़ को लेकर ओवर रिजिड, ओवर फिक्सेटेड होते हुए पाएँ तो इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। देखिए जब हम पॉजिटिव वे में रिजिड होते हैं तो वो एक will power determination होती है। जब हम नेगेटिव वे में रिजिड होते हैं, फिक्सेटेड होते हैं, किसी चीज़ को बहुत टाइटली पकड़ कर बैठते हैं, तब कहीं वो एक नेगेटिव एनर्जीज हमारी लाइफ में लेकर आते हैं, क्योंकि वो एक ज़िद, एक स्टबर्ननेस वाली एनर्जीज ले लेते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें, टू मच you know किसी चीज़ के साथ क्लिंग ना करें। वो कोई इंसान हो सकता है, कोई बात हो सकती है, कोई जगह हो सकती है, कोई काम करने का तरीका हो सकता है। नटशेल में देखिए एक फ्लेक्सिबिलिटी आप ज़रूर रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं six of wands and rejoice in celebration. तो देखिए सबसे पहली चीज़ रिजॉइस इन सेलिब्रेशन का कार्ड किसी सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर, रीयूनियन के होने की बात करता है, या फिर चाहने की या इसी से रिलेटेड प्लानिंग भी कुछ लोगों के लिए रहने की बात करता है। तो कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपने लव्ड वंस, क्लोज वंस के साथ ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा बात कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है उनके साथ ईटिंग, ड्रिंकिंग, मैरी मेकिंग रहती हुई दिख रही है, और कुछ के लिए हो सकता है इन्हीं चीज़ों को आप प्लान करना चाह रहे हैं। ज़्यादा सोशलाइज कुछ लोगों के लिए हो सकता है आप कर रहे हैं। अगेन कुछ के लिए हो सकता है आप अपने फ्रेंड सर्कल या लव्ड वन, क्लोज वंस के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हैं। और कहीं देखिए एक बहुत कॉन्फिडेंस आपको हर चीज़ से रिलेटेड रहता हुआ दिख रहा है। किसी लेवल पे किसी तरीके से एक विक्ट्री, सक्सेस आपको मिल रही है। किसी चीज़ के लिए आप बहुत एफर्ट कर रहे थे, बहुत मेहनत कर रहे थे, उसी से ही रिलेटेड कहीं एक सक्सेस अगेन मिलता हुआ दिख रहा है। आपको एक अप्रिसिएशन, रिकग्निशन भी आपके लव्ड वंस, आपके क्लोज वंस से मिलती हुई दिख रही है। आप लाइमलाइट में रहते हुए दिख रहे हैं और कहीं कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आप लीड कर रहे हैं, लोग आपको फॉलो कर रहे हैं। कहीं आप बहुत एक हाई एनर्जीज में रहते हुए दिख रहे हैं। एंथुजियाज्म है, एक्साइटमेंट है, बहुत जो भी चाहते हैं उसके लिए मोटिवेशन है। तो ओवरऑल देखिए ये वीक पूरा ही काफ़ी अच्छा आप लोगों के लिए रहता हुआ दिख रहा है। अगेन कोई सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर, रीयूनियन भी किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से या तो रह रही है या फिर आप प्लान कर रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए लिसन का कार्ड है। तो इस कार्ड का आप लोगों के लिए यही मैसेज है कि आप इस वीक बोलें कम, सुने ज़्यादा, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम्स क्या होता है ना, हम इतना ज़्यादा बोलने पे फोकस करते हैं, हम सामने वाले को सुन नहीं पाते हैं और कहीं देखिए उसकी वजह से इश्यूज होते हैं, या फिर जब हम ज़्यादा बोलते हैं तो कुछ गलत निकल जाता है। तो listening and you know saying में एक बैलेंस ज़रूर रखें। इनफैक्ट देखिए सुने ज़्यादा, ऑब्जर्व ज़्यादा करें और थोड़ा सा बहुत एक्टिवली खुद से रिलेटेड चीज़ों को ना कहें, चीज़ों को ना करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए सेजिटेरियस साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था वो कुछ आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए लिब्राज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं four of cups reverse and firm foundation. और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कहीं एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है, या मैं कह सकती हूँ कि उतना मोटिवेटेड आप अपने गोल मकसद के लिए नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। बहुत एक बोर्डम, बहुत एक मोनोटनस एनर्जीज में आप रह रहे हैं। इसके लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पर कार्ड्स कहते हैं कि अपने प्रोफेशनल फ्रंट में एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी आप चाह रहे हैं, वो नहीं मिल पा रही है, जिस तरीके से आप चाह रहे हैं उस तरीके से नहीं हो पा रहा है। कहीं बहुत एक सॉलिड फाउंडेशन अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आप ले करना चाह रहे हैं और कुछ के लिए हो सकता है कि इसी से ही रिलेटेड पीछे आपने कोई अपॉर्चुनिटी मिस करी, आपने कोई अच्छी चीज़ मिस करी और आप बहुत ज़्यादा उस पर फोकस कर रहे हैं। आपको ऐसे लग रहा है लिटरली you know कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि काश उस टाइम पे ये कर लिया होता ना तो आज प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत एक सॉलिड फाउंडेशन ले हो गई होती या फिर एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी होती। और देखिए कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप इस पे फोकस कर रहे हैं और जैसे कि मैंने आपको बताया आप उस तरीके से चीज़ों को नहीं कर पा रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि इस वीक बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है लिब्रास कि आप कॉन्शियस एफर्ट के साथ एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट लेकर आएं, अपने गोल, अपने मकसद के लिए अपने आप को मोटिवेट करें। क्या होता है ना, जब हम लो एनर्जीज में होते हैं और हम उसमें से बाहर निकलने के लिए कुछ नहीं करते हैं तो बहुत डीप हम इसमें जाते रहते हैं। And at that time it's very very important for us to push ourselves, push ourselves out of that zone, out of that energy. तो देखिए इसका अगर आपने ख्याल रखा तो यकीन मानिए ये वीक आपके लिए काफ़ी अच्छा जाएगा। और अगर आप इसी you know low energy में सिंक इन होते रहे, आपने अगेन एक एफर्ट नहीं किया, आपने आपको पुश नहीं किया इसमें से बाहर निकालने के लिए, तो फिर आप इमोशनली लो फील करते हुए दिख रहे हैं। और जैसे कि मैंने आपको बताया एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट लो रहता हुआ दिख रहा है और आप थोड़े से परेशान, थोड़े से मायूस किसी चीज़ को लेकर या इन जनरल रह सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं seven of wands reverse and trapped in fear. Trapped in fear का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है किसी चीज़ को लेकर एक फियर, एक इनसिक्योरिटी आपके मन में रह रही है।
और कहीं बहुत ज़्यादा आप you know जो चीज़ें नहीं कर सकते हैं, जो चीज़ें आपको लिमिट कर रही हैं, जो चीज़ें आपको रिस्ट्रिक्ट कर रही हैं, आप उन पे ही फोकस कर रहे हैं। और कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि डीप डाउन सबकॉन्शियस लेवल पे कुछ फियर्स हैं, कुछ इनसिक्योरिटीज़ हैं। और कहीं देखिए आप बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली इन्हीं फियर्स, इन्हीं इनसिक्योरिटीज़ को ओवरकम करना चाह रहे हैं। आप कहीं बहुत स्ट्रांगली इन चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं, लेकिन किसी भी वजह से नहीं ले पा रहे हैं। कुछ के लिए सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस हो सकती हैं, कुछ के लिए हो सकता है लिब्राज अगेन आप चाह रहे हैं लेकिन कर नहीं रहे हैं। और यहाँ पे भी देखिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप खुद को थोड़ा सा पुश करें, खुद को बहुत ज़्यादा मोटिवेट करें। एंड देखिए जो भी आप चाह रहे हैं उसी से रिलेटेड एक बहुत स्मूथ गोइंग मिलती हुई नहीं दिख रही है। छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रहते हुए दिख रहे हैं। सबके लिए डिफर करेगा, कुछ के लिए आप ही की इमोशंस, आप ही के फीलिंग्स, आप ही के सेंटिमेंट्स हो सकते हैं जो आपके ऊपर हावी हो रहे हैं। आप फाइट करके उनसे अपने आप को बाहर निकालना चाह रहे हैं, ऐसा नहीं कर पा रहे हैं। कुछ के लिए एक्सटर्नल लेवल पे सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस हो सकती हैं, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया, जिनको आप ओवरकम करना चाह रहे हैं, जो एक किसी तरीके की अड़चन, किसी तरीके की रुकावट जो भी आप चाहते हैं उसके लिए रह रही है। और आप देखिए जो भी हो रहा हो कहीं ओवरकम करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। अगेन करेजियसली, बोल्डली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है दोनों ही फ्रंट्स के लिए कि आप अपने आप को मोटिवेट करें, आप थोड़ा सा अपने आप को पुश करें। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए शाइन का कार्ड है। तो देखिए जब you know कमरे में अंधेरा है और हम अगर अंधेरे से डरते रहेंगे तो क्या उससे कुछ भी सॉल्व होगा, कुछ भी हल होगा? अगर आप चाहते हैं कि ये अंधेरा आपको परेशान ना करे तो उसका एक ही रास्ता है, आप रोशनी जला दें, आप लाइट ऑन कर दें। जैसे ही आप लाइट ऑन करेंगे अंधेरा गायब हो जाएगा और आपका डर भी गायब हो जाएगा, क्योंकि अंधेरे से ही डर भी कहीं क्रिएट हो रहा है। और इसी तरीके से शाइन का कार्ड कहता है खुद को you know focus करें, खुद को कैसे और ज़्यादा एनहेंस कर सकते हैं उस पर फोकस करें। और नटशेल में ये कार्ड ये भी कहता है कि जो भी चीज़ आपको बॉदर कर रही है उस पर नहीं, आप सोल्यूशन पे फोकस करें। जैसे अंधेरे को दूर करने का एक ही सोल्यूशन है लाइट, इसी तरीके से जो भी चीज़ आपको बॉदर कर रही है अगेन उसके सोल्यूशन पे फोकस करें।
और फिर से मैं कहूँगी, मेजरली ये कार्ड कहता है कि खुद को एनहांस करें, खुद को इतना चमकाएं, खुद को इतना ज़्यादा ब्राइट करें कि हर चीज़ आपके सामने फीकी हो जाए। खुद को इतना स्ट्रांग बनाएं कि हर चीज़ आपके सामने बहुत बहुत कमज़ोर हो जाए। लोगों पे या चीज़ों पे फोकस करने के बजाय अगेन खुद पे आप ज़्यादा फोकस करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए द सन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ऑरेंज इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो चलिए स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं five of wands and accelerated motion. और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में एक कॉन्फ्लिक्टिंग सी एनर्जीज रह रही हैं। ये कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज सबके लिए डिफर करेंगी। कुछ के लिए देखिए हो सकता है कि काफ़ी कंपटीशन जो भी आप कर रहे हैं उसी से रिलेटेड आपको फेस करना पड़ रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनकी वजह से इश्यूज हो रहे हैं, आप लोगों का डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहा है, व्यूज़ नहीं मैच कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आर्ग्यूमेंट्स हो रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके माइंड में एक कॉन्फ्लिक्टिंग सी एनर्जीज हैं, एक दुविधा है, एक उलझन है। तो देखिए जो भी हो, इतना मैं कह सकती हूँ स्कॉर्पियोज की ये माइनर इश्यूज, माइनर मसले रह रहे हैं क्योंकि ये माइनर आर्काना का कार्ड है। और देखिए अगेन जैसे कि मैंने बताया सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन कार्ड्स के हिसाब से यहाँ पे फाइव ऑफ वॉन्ड्स के नीचे एक्सेलरेटेड मोशन का कार्ड कहता है कि आप बहुत स्पीड से आगे बढ़ना चाह रहे हैं, आप बहुत तेज़ी से एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस अपने प्रोफेशनल फ्रंट में चाह रहे हैं और कहीं उसी से ही रिलेटेड या तो कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह रहे हैं, छोटी मोटी अड़चने, छोटी मोटी रुकावटें रह रही हैं। यहाँ पे देखिए कुछ लोगों के लिए आपका बिलीफ सिस्टम, आपका थॉट प्रोसेस भी एक रुकावट हो सकता है। इनफैक्ट मैं कहूँगी कि सबसे बड़ी रुकावट हमारा गोल, हमारा मकसद अचीव करने के लिए हमारे नेगेटिव थॉट्स, हमारे नेगेटिव बिलीफ सिस्टम्स होते हैं। तो देखिए कुछ भी अगर इस किस्म का आप महसूस कर रहे हैं तो ज़रूर पॉज करके अपने थॉट्स की चेकिंग करें कि बैक एंड पे क्या थॉट्स चल रहे हैं, क्या स्टोरीज आपका माइंड क्रिएट कर रहा है, बना रहा है। यकीन मानिए अगर आपने इसको क्लियर कर लिया, इससे रिलेटेड अगेन एक क्लैरिटी ले आए, तो जो भी इश्यूज मसले हैं वो एकदम से गायब हो जाएंगे। कुछ के लिए देखिए ये भी हो सकता है कि जो भी काम आप कर रहे हैं उसको कंप्लीट करने की डेडलाइन बहुत नज़दीक आ रही है और आप बहुत तेज़ी से उसको कंप्लीट करना चाह रहे हैं, लेकिन कुछ इश्यूज, कुछ मसले हैं। तो देखिए कुछ इस तरीके की एनर्जीज।
इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रही हैं, क्योंकि ये एक्सेलरेटेड मोशन का कार्ड है, मोशन से मूवमेंट होती है, मूवमेंट से ट्रैवल होती है, तो कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर ट्रैवल से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले इस वीक रहते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं knight of cups and shadow. और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि सरफेस लेवल पे एक विजन जो भी आप अपने पर्सनल फ्रंट में चाहते हैं उसी से रिलेटेड बनाते हुए दिख रहे हैं, एक ख्वाब आप देखते हुए दिख रहे हैं, आप कहीं एक इमेजिनरी वर्ल्ड में रहते हुए दिख रहे हैं, जो भी आप चाहते हैं उसी से ही रिलेटेड और डीपर लेवल के लिए उसी से ही रिलेटेड कुछ फियर्स, कुछ इनसिक्योरिटीज़ आपको परेशान कर रहे हैं। तो फिर से मैं कहूँगी एक मिक्स सी एनर्जीज हैं, कुछ आप चाह रहे हैं उसी से ही रिलेटेड एक विजन अगेन मैं कहूँगी आप क्रिएट कर रहे हैं, ख्वाब देख रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ आपके मन में एक नेगेटिव थॉट प्रोसेस रह रहा है, साथ ही साथ आपको डर भी लग रहा है अगर नहीं हुआ तो क्या हुआ, अगर you know कुछ गलत हो गया या ना आप उस चीज़ को अचीव कर पाए, उस रिलेशनशिप को या उस अपने ड्रीम घर को जो आप चाहते हैं तो क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि ये जो माइंड है ना, ये बहुत जल्दी स्टोरी बनाता है। इनफैक्ट नेगेटिव स्टोरीज बनाने में ये बहुत शातिर, बहुत माहिर है। तो देखिए जैसे ही आपको लगे कि आपका माइंड कोई भी नेगेटिव स्टोरी आपको बना रहा है, इनफैक्ट देखिए अगर किसी भी तरीके का फियर, इनसिक्योरिटी आप महसूस कर रहे हैं, यकीनन आपका माइंड आपको negative story, negative you know कहानियाँ बता रहा है और आप अगर उसी में ही गुम होकर रह जाएंगे, उसी में ही उलझ के रह जाएंगे, तो फिर आप इन्हीं डर, इन्हीं इनसिक्योरिटीज़ में और ज़्यादा डीप जाएंगे। तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि अपने थॉट्स को पहले तो ऑब्जर्व करें, जैसे कि मैंने आपको प्रोफेशनल फ्रंट में बताया, जो भी नेगेटिव थॉट्स हैं, नेगेटिव बिलीफ सिस्टम है, उसको क्वेश्चन करें, उनको पॉजिटिव थॉट्स के साथ रिप्लेस करें। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में करनी है कि जो भी आप चाह रहे हैं उससे रिलेटेड आप विजन क्रिएट करते हुए दिख रहे हैं, ख्वाब देखते हुए दिख रहे हैं, जो कि एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि ये रियलिटी में कन्वर्ट हो, ये आपका रियल लाइफ में मैनिफेस्ट हो, तो एक्शन इनिशिएटिव ज़रूर लें, क्योंकि vision without action is nothing. तो अगर आप ऐसा करते हैं स्कॉर्पियोज, इस वीक की एनर्जीज को बेहतर कर पाएंगे, अपने गोल, अपने मकसद को भी अचीव कर पाएंगे। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए सीख का कार्ड है।
और ये कार्ड कहता है कि जो भी करें बहुत इम्पल्सिव ना हो, बहुत जल्दबाजी ना करें, अच्छे से चीज़ों को समझें। और कहीं देखिए ये कार्ड भी ग्राउंडिंग करने की बात करता है, क्योंकि देखिए हमने पर्सनल फ्रंट में देखा कि आप बहुत ही एक ख्वाबी सी दुनिया में रह रहे हैं, जहाँ पे फिर से मैं कहूँगी ग्राउंडिंग करना, रियलिटी से टच रखना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके लिए आप सिंपली गार्डन में वॉक वॉक कर सकते हैं या फिर किसी फिज़िकल एक्टिविटी, किसी फिज़िकल you know चीज़ में ज़रूर अपने आप को इन्वॉल्व करें, और ऐसा करेंगे तो इस वीक के एनर्जीज़ को और बेहतर करेंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए एक्वेरियस साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ इंडिगो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।